Tatkal News Live के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।
नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. TURKEY और सीरिया में विगत 6 फरवरी को आए विनाशकारी भूकंप के बाद अब वहां तबाही का मंजर है। कभी खूबसूरत से ये शहर आज मलबे के ढेर में तब्दील नजर आ रहे हैं। भूकंप से दोनों देशों में 21,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। दोनों देशों के हालात बदतर हो गए हैं। भूकंप से हजारों लोग घायल हुए हैं। मलबे में दबे लोगों को निकालने का काम तेजी से जारी है। भूकंप के 4 दिन बीत चुके हैं। ऐसे में मलबे में दबे लोगों को जिंदा रहने की उम्मीद काफी कम हो गई है। वहीं TURKEY और सीरिया में कड़ाके की ठंड से भी रेस्क्यू ऑपरेशन में दिक्कतें आ रही है। भारत ने भी एनडीआरएफ की कई टीमें राहत और बचाव कार्य के लिए TURKEY भेजी है। अगली टीम भी राहत की सामग्री और दवाइयां लेकर जाने के लिए तैयार है। भारत संकट की इस घड़ी में मिशन दोस्त की तहत TURKEY की पूरी मदद कर रहा है। एनडीआरएफ ने कई लोगों को मलबे से जिंदा भी निकाला है। संयुक्त राष्ट्र ने कहा है कि बर्फबारी और बारिश के कारण भूकंप से प्रभावित दोनों ही देशों में बचाव कार्य प्रभावित हो रहा है। इमरजेंसी सर्विसेज की टीमों को रेस्क्यू में काफी दिक्कतें हो रही है। TURKEY के कई शहरों में तापमान 9 से माइनस दो डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है। हेल्थ एक्सपर्ट्स का कहना है कि ऐसी स्थिति में लोगों को हाइपोथर्मिया होने का खतरा है। सीरिया और TURKEY में 6 फरवरी को सुबह आए भूकंप के 3 बड़े झटके महसूस किए गए थे। TURKEY के वक्त के मुताबिक पहला भूकंप सुबह करीब 4 बजे, दूसरा करीब 10 बजे और तीसरा दोपहर 3 बजे आया। वहीं 243 आफ्टर शॉक्स भी दर्ज किए गए। इनकी तीव्रता 4 से 5 रही।